हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर थर्टीन, ये आपकी science class seven seven class की साइंस की worksheet है। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपना टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। अब हम पढ़ेंगे how nutrient are replaced in the soil, यानी हम उसके अंदर किस तरह से दोबारा से न्यूट्रिशन को डाल सकते हैं। तो हम यहाँ लिखा है राधिका, एक बच्ची है Radhika, during her visit to a nearest crop field, यानी वो अपने घर के बराबर में खेती का जो मैदान है उसमें गई। She farmer were spread fertilizer in the field, उसने देखा कि किस तरह से वहाँ के जो किसान हैं वो उसके अंदर फर्टिलाइज़र को डाल रहे हैं, यानी उर्वरक को डाल रहे हैं। She say the same in the garden where gardener was using manure in lawn और इन पॉट, यानी उसने देखा कि सेम यही चीज़ उसके घर की जो गार्डनर है वो लॉन में और पॉट्स के अंदर भी यही करते हैं, लेकिन वो मैन्योर डालते जबकि वो फर्टिलाइज़र डाल रहे थे। ठीक है, she worried why they are doing so, यानी उसे टेंशन हुई, उसने सोचा कि ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं क्यों कर रहे हैं। तो fertilizer are chemical substance which provide which हाँ प्रोवाइड न्यूट्रिएंट टू प्लांट, यानी कि ये एक केमिकल सब्सटेंस है जो कि पेड़ों को न्यूट्रिएंट प्लांट प्रोवाइड करता है, देता है, मेनली नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम। ठीक है, तीन चीज़ें देता है। कौन कौन सी? आपकी नाइट्रोजन देता है, फॉस्फोरस देता है और पोटेशियम देता है। ठीक है, अब उसका लिखा है मैन्योर। मैन्योर क्या है? ये ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, यानी नेचुरली बनता है ये, जब किसी के मतलब डंप करते हैं ना गाय भैंस उनके उससे बनता है। Which are obtained from decaying parts of the plant and animals extra and provide nutrient to plant, यानी कि अब जो एनिमल्स वगैरह होते हैं या पेड़ जो सड़ जाते हैं उनसे बनता है ये, और पेड़ों को बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स देता है। तो अब यहाँ देखिए क्या लिखा है आपका, plant absorb minerals nutrition from the soil for their growth and good health, यानी पेड़ बड़े होने के लिए और अपनी हेल्थ को अच्छा रखने के लिए ज़मीन के अंदर से न्यूट्रिशंस को ले लेते हैं। So the amount of this nutrition keep on decrease in the soil, यानी कि इसी वजह से वो जो न्यूट्रिशन है जो मिट्टी के अंदर मौजूद है उसकी जो मात्रा है वो मिट्टी में घटने लगती है। फर्टिलाइज़र एंड मैन्योर्स, यानी जो ये खाद होती है या आपके उर्वरक जो होते हैं ये contain plants nutrition such as nitrogen, potassium, phosphorus etcetera, यानी वो दोनों जो हैं ये चीज़ें पेड़ों को दे देते हैं। These nutrition need to be added from the time to time enrich the soil, और ये टाइम टू टाइम मिट्टी को दिया जाता है ताकि मिट्टी ख़राब ना हो। Among all nutrients plant required nitrogen in large amount, यानी सारे न्यूट्रिएंट्स में सबसे ज़्यादा मात्रा में जो चीज़ चाहिए होती है पेड़ को वो है नाइट्रोजन। ठीक है, through nitrogen in the plenty of air, but यानी कि नाइट्रोजन जो है हवा में पूरी मात्रा में मौजूद है, लेकिन plant can not take it directly, यानी कि प्लांट उसको डायरेक्टली नहीं ले सकते। They need nitrogen in a सोल्यूब फॉइल, यानी उनको जो है सॉल्यूबल फाइल में चाहिए, यानी उनको एक गीले लिक्विड फॉर्म में चाहिए जो कि वो आ, मतलब ज़मीन से लेते हैं, हवा में डायरेक्ट गैस के फॉर्म में वो उसको नहीं ले पाते हैं, ठीक है। द बैक्टीरियम आर कॉल्ड, यानी कि वो बैक्टीरिया जिसको हम रेबिजियम कहते हैं, which live in the root of the gram, peas, mungs, beans and other legumes can take atmosphere nitrogen and convert into a solid foil. अब आपको पता है, ये हम पढ़ चुके हैं पिछली बार कि किस तरह से ज़मीन के अंदर कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जिसे हम रेबिज्म कहते हैं, जो कि इन पेड़ों को जो छोटी छोटी फलियां होती, फलीदार पौधे होते हैं, इनकी जड़ों में भी पाए जाते हैं। और ये क्या करते हैं, इसको नाइट्रोजन को सॉल्यूब फॉइल में यानी कि उसमें लिक्विड में तोड़ देते हैं, उसको उसमें उस फॉर्म में बना देते हैं, जिसके बाद पेड़ उसकी आसानी से इस्तेमाल कर सकता है। हमने पिछली worksheet में नाइट्रोजन साइकिल को पढ़ा है, अगर आपको नहीं याद है तो आप पिछली वर्कशीट्स देखिए, आपको दिख जाएगा। मोस्ट ऑफ द पल्स यानी कि दालें are obtain from the leguminous plant, यानी कि यही जो है ज़्यादातर लेग्यूमिनस प्लांट में आती हैं। कौन से जो दालें हैं वही फलीदार पौधों में ज़्यादा मिलती हैं, ठीक है। Rhizobium can not be make it food on, यानी कि जो रेबिज्म है वो अपना खाना स्वयं नहीं बनाता। This plant provide foods and shelter to be the bacteria, ये जो है बैक्टीरिया के ज़रिए अपना खाना वगैरह प्रोवाइड कराता है। They have the symbiotic relationship, इसी को हम लोग सैम्बोटिक रिलेशनशिप कहते हैं। ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं कि सैम्बोटिक रिलेशनशिप क्या होता है। The relationship between two organism which in in which both get mutual benefits, यानी कि वो खाना रहना सब एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, उसी को ही हम लोग क्या कहते हैं, सैम्बोटिक रिलेशनशिप कहते हैं। अब आपका यहाँ पहला क्वेश्चन दिया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन है write one difference between fertilizer and manure, यानी कि मैन्योर और फर्टिलाइजर के बीच में कोई एक डिफरेंस को आपको बताना चाहिए। इसका आंसर देखते हैं। आप लिखेंगे कि इन दोनों के बीच में जो मेन डिफरेंट है वो यही है कि फर्टिलाइज़र जो है वो केमिकल का बना हुआ होता है, जबकि केमिकल का बना हुआ होता है, ठीक है, तो ये पूरी लाइन आप लिख लेंगे। जबकि जो ये मैन्योर होते हैं ये आपके ऑर्गेनिक होते हैं, ये खुद बनाए जाते हैं प्लांट्स वगैरह को डंप करके, ठीक है। तो इस तरह से यही आपका मेनली डिफरेंट हो गया। आपसे एक ही डिफरेंट पूछा गया तो आप इसको ही लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपका दूसरा क्वेश्चन है three the three main nutrient from plants are, यानी वो तीन न्यूट्रिएंट्स बताइए जो पेड़ों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आपका फिलअप हो गया, ये आपका पूरा लिखा हुआ था। मेनली आपको जो अंडरलाइन वाले वर्ड्स है वो ये लिखना है, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम, ठीक है। तो आप इस तरह से तीनों के नीचे ये अंडरलाइन है, ये तीनों आप लिख लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ आपका तीसरा क्वेश्चन लिखा है what is the symbiotic relationship, symbiotic relationship क्या है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आंसर यहाँ से लिखेंगे कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का मतलब होता है कि ऐसे दो ऑर्गेनिज्म के बीच में रिलेशनशिप जो अपना सब कुछ शेयर करे, खाना पीना रहना सहना, है ना, म्यूचुअल बेनिफिट्स, यानी वो रिलेशनशिप, वो शेयरिंग जो अपने फ़ायदे के लिए की जाए, ठीक है। तो आप इस तरह से लिख लेंगे। इसके बारे में डिटेल स्टडी हम लोगों ने पिछली worksheet में पढ़ी है, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो तो आप उस worksheet को देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
आपका लास्ट क्वेश्चन है why do plant need fertilizer and manure, यानी प्लांट्स को फर्टिलाइजर और मैन्योर की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। आंसर यहाँ से लिखेंगे कि फर्टिलाइजर और मैन्योर जो हैं वो प्लांट के अंदर नाइट्रोजन, पोटेशियम और फॉस्फोरस की जो मात्रा है उसको पूरा करते हैं, इसीलिए ये ऐड किए जाते हैं और इसीलिए इनकी ज़रूरत हमें पड़ती है। ठीक है, तो इस तरह से आप आंसर लिख लेंगे। आज की worksheet को ये खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.